हेलो एंड welcome. आज की वीडियो में आपके साथ कुछ spice organization के आइडिया शेयर कर रही हूँ और I hope आपको पसंद आएंगे। और अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं या अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, जिससे आपको इसी तरह की home improvement से रिलेटेड, home organization से रिलेटेड वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। आइए देखते हैं। सबसे पहला और सबसे most important spice organization idea हमारा ये स्पाइस बॉक्स। और मेरे ख्याल में भारत में शायद ही कोई ऐसा घर होगा जिसमें इस टाइप का स्पाइस बॉक्स ना हो। ये बहुत ही कॉमन है पर बहुत ही यूज़फुल है। इसमें जैसे हम डेली यूज़ में मसाले डालते हैं वो थोड़ा-थोड़ा इसमें रखते हैं और जब खाना बनाते हैं तो उसमें से निकाल के आराम से डाल सकते हैं। पर आजकल कुछ लोग इसको नहीं प्रेफर करते हैं। इवन कि मेरी सिस्टर की भी कुछ टाइम पहले शादी हुई है तो उसने ये डब्बा मसाला भर के रखा हुआ था और दूसरे बॉक्स में से निकाल के डाल रही थी। मैंने पूछा क्यों नहीं इसको यूज़ करी, कह रही बोरिंग सा है ये, इसलिए नहीं यूज़ कर रही। तो अगर आप लोग ये नहीं पसंद करते तो आप इस टाइप का स्पाइस बॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं। और ये नहीं तो इस टाइप का भी अगर ज़्यादा स्पाइसेस आपको रखने हैं। और नहीं तो ये जो स्पाइस बॉक्स प्लास्टिक वाला मैंने दिखाया है ये स्टील में भी आता है, इस टाइप का भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका मॉड्यूलर kitchen है तो उसके लिए लंबे बॉक्स चाहिए होते हैं जो ज़्यादा चौड़ाई में ज़्यादा ना हो लेकिन लंबे हों। तो उसके लिए या तो आप रेडीमेड इस टाइप के बॉक्स ख़रीद सकते हैं, नहीं तो दूसरा उपाय भी आप कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये ड्रॉर्स में मैंने इस टाइप के डब्बे रखे हैं, ये मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए, और इसको मैंने इसमें रखा है जो ये कटलरी वगैरह के लिए जगह होती है, लेकिन मैं ज़्यादा रखती नहीं कटलरी, इसलिए मैं इसमें यही रखती हूँ मसाले। और ये देखिए मैंने इसको एक फ़र्दर एक डब्बे में रखा है और ये डब्बा बहुत ही अच्छी क्वालिटी का डब्बा नहीं है, नीचे जो मैंने इसमें लगाया। और ये जो डब्बा जिसमें मैंने स्पाइसेस रखे हैं ये नारियल पानी के साथ आता है। मैंने एक्चुअली जैसे नारियल पानी के साथ जो डब्बा आता है तो उसे फेंकते हुए लगता है कि ये वेस्ट हो जाएगा, तो मैंने सोचा कुछ यूज़ कर लें इसका। इसके ऊपर आप लेबलिंग कर सकते हैं परमानेंट मार्कर से। और ये कोई भी घर में पुराना डब्बा हो आपके पास, मैंने उसका लिड जैसे हटा रखा है। ये देखिए, ये इस टाइप का डब्बा था, बहुत ही हल्की क्वालिटी का प्लास्टिक है ये वाला। तो मैंने इसका लिड हटा दिया और इसमें ये डाल दिया। इसमें ये रखने से ये हो गया कि ये छोटे डब्बे हैं और इनका गिरने का डर नहीं होता। और फर्दर इनको ड्रॉर में डाल दिया तो इनको चाहे मैं कैसे भी निकालूँ ये गिरेंगे नहीं, क्योंकि इनको छोटे-छोटे कंपार्टमेंट में डिवाइड कर रखा है। और दूसरा, अगर आप चाहें तो कांच की बॉटल में रखना चाहें, जैसे कुछ स्पाइसेस होते हैं उनके अरोमा उड़ने का डर रहता है तो कांच में रखना चाहिए। तो उसके लिए जैसे ये मेरे पास फ्लेवर्ड मिल्क की बॉटल थी तो मैंने इसको यूज़ किया है। अभी मैंने खैर इसमें कुछ रखा नहीं, मैं ज़्यादा स्पाइसेस नहीं रखती हूँ, लेकिन आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फ्लेवर्ड मिल्क की बॉटल, इसका कांच काफ़ी अच्छा होता है, देखने में प्यारा लगता है। और आप इसको किसी भी बास्केट में या किसी अच्छी हाइट वाले उसमें रख दीजिए और इसको kitchen के स्लैब पे, शेल्फ पे, कहीं पे भी रख सकते हैं। अगर आपका मॉड्यूलर kitchen है तो उसको आप ड्रॉर्स में रख सकते हैं। अभी मेरे पास ये फ़िलहाल छः ही है, इसमें बारह आ जाएंगे एक साइड में। और इसमें काफ़ी ऊंचाई इसकी पूरी है, जिस जिससे कि आराम से मॉड्यूलर kitchen के लिए परफेक्ट सोल्यूशन है। और आप चाहे खाली अचार के, जैम के बॉटल यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो उनके लिड को पेंट कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। नारियल पानी के जो खाली बॉटल होते हैं उनका मुंह वाइड होता है, उनका जो नेक होता है वाइड होता है, तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। जो जैम की या सॉस की छोटी बॉटल होती है आप उसे यूज़ कर सकते हैं, इसका भी कांच काफ़ी अच्छा होता है। और इस टाइप की शेल्फ़ यूज़ करने से एक बेनिफिट होता है, जैसे कि पीछे वाले जो डब्बे हम रखते हैं कई बार वहाँ हमारा हाथ नहीं जा पाता, जिसकी वजह से उतारने में बहुत दिक्कत होती है। चाहे आपका क्लोज कैबिनेट वाला kitchen हो चाहे ओपन वाला हो, उसमें काफ़ी दिक्कत हो जाती है। चाहे आप इसे बाज़ार से ख़रीद सकते हैं, नहीं तो जैसे मैंने इस तरीके से बनाया है थर्माकोल में। एक्चुअली मेरा कैबिनेट बंद वाला kitchen है तो इसलिए मुझे कोई ज़्यादा इसको डेकोरेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगर आप चाहें तो इसको डेकोरेट कर सकते हैं, इसके ऊपर अच्छा सा पेपर चिपका सकते हैं, प्लास्टिक चिपका सकते हैं। और जो भी है मैंने इसके टू शेल्फ़ ही बनाए, ये मेरा पर्पज़ सॉल्व करता है। नीचे वाली नीचे जो है उसको ही मैं शेल्फ़ की तरह यूज़ कर लेती हूँ। ये इस तरीके से आप इसे अपने शेल्फ़ के ऊपर रख सकते हैं, कैबिनेट के अंदर रख सकते हैं, चाहे आप इसे kitchen के स्लैब के ऊपर भी रख सकते हैं। ये ऑर्गेनाइज लगेंगे स्पाइसेस, और पीछे वाले स्पाइसेस को ढूंढने के लिए आपको स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। ये देखिए कितने आसानी से एक एक स्पाइस का बॉक्स हमें नज़र आ रहा है और ये बहुत ही क्लियरली विजिबल है और बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है ये। और अगला, अगर जैसे आप स्पाइस बॉक्स को स्टोर करते हैं, जैसे कि कुछ स्पाइसेस आपने यूज़ के लिए निकाल लिए, बाकी जो पैकेट्स वगैरह को स्टोर करने के लिए आप इस टाइप का ब्रेड बॉक्स यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी यूज़फुल है, इसमें काफ़ी सारे स्पाइसेस आ सकते हैं, स्पाइस बॉक्स आ सकते हैं। अभी इसमें दो तीन स्पाइस बॉक्स और आ सकते हैं और इसमें लेबल कर सकते हैं आप और इनको एक जगह रख सकते हैं। इसे जगह भी कम घेरेगा। और जैसे कि kitchen में आप ऊपर रखते हैं शेल्फ़ वगैरह पे, तो ये लंबाई में बड़ा है। तो ये देखिए जैसे ये लंबाई में पीछे पूरा जा रहा है, तो इसकी वजह से आपके जो शेल्फ़ की जगह भी नहीं ज़्यादा घेरेगा और पतला है ये इसकी वजह से। और जो लूज़ पैकेट्स होते हैं स्पाइस के, वो भी आप इस टाइप के ब्रेड बॉक्स में रख सकते हैं। उसके लिए आपको हर एक मसाले के लिए अलग से डब्बे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इस टाइप की जो क्लिप्स होती हैं उनकी उनकी हेल्प से आप इसमें हर एक पैकेट को सील करके जो भी लूज़ मसाले के पैकेट है आप आराम से रख सकते हैं। ये इस टाइप का क्लिप होता है। आप चाहें तो मैंने इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप देख सकते हैं, नहीं तो आपको लोकल मार्केट में भी मिल सकता है। ये काफ़ी यूज़फुल होते हैं kitchen के लिए clips.
आप चाहें तो इसे कहीं पे भी रख सकते हैं ये स्टोर करके, और लेबल करना बिल्कुल ना भूलें। कई बार हम खुद की रखी चीज़ खुद ही भूल जाते हैं। और कई बार जैसे हमारे शेल्फ़ पे या कैबिनेट के अंदर जो स्पेस होता है उसकी हाइट होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, और बॉटल को अगर हम स्टैक करके रखें, डब्बों को स्टैक करके रखें तो निकालना मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए कुछ सेल्फ डिवाइडर चाहिए होता है। अगर आप ख़रीद सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो इस टाइप का आप वो कर सकते हैं। कोई भी कार्डबोर्ड बॉक्स ले लीजिए, आप अपने हिसाब से जिस टाइप का आपको बॉक्स रखना हो, डब्बे रखने हो उसके अंदर आप डिसाइड कर लीजिए। मैंने इस टाइप का लिया है और एक्चुअली मेरा कैबिनेट बंद वाला है तो इसलिए मुझे इसको सजाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और ये देखिए, इसके अंदर मैंने इस टाइप के ये दोनों बॉक्स रखे हैं स्पाइस वाले। अब ये ऊपर भी मैं इसके कुछ भी रखूँगी तो नीचे और ऊपर के जो बॉक्सेस हैं ये इंडिपेंडेंटली काम करेंगे। और मैं आपको रख के दिखाती हूँ। ये इसमें मैंने कुछ एक्स्ट्रा स्पंज, स्क्रब वगैरह रखे हैं kitchen के, ये जो मैं एक्स्ट्रा ला के रखती हूँ हर महीने। और हर चीज़ को मैं लेबल ज़रूर कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने इसको रखा है। अब मुझे नीचे का डिब्बा निकालना होगा तो मुझे ऊपर का डब्बा नहीं हटाने की ज़रूरत पड़ेगी, ये इंडिपेंडेंट है। ये देखिए, और ये आराम से जा रहा है, स्लाइड, अच्छा सा स्लाइड जैसा हो रहा है, ड्रॉअर टाइप का बन रहा है ये। और इसी तरह चाहे आप जो स्पाइस की जो बॉटल्स हैं, अगर आपका मॉड्यूलर kitchen नहीं है तो आप इस टाइप से ऊपर भी रख सकते हैं, शेल्फ़ के ऊपर कहीं पे भी रख सकते हैं। और एक साथ ये जो बॉटल्स हैं तो ये इधर उधर नहीं बिखरेंगी और ये अरेंज लग रही है, ऑर्गेनाइज लग रही हैं। चाहे आपका कैसा भी kitchen हो, जैसे ट्रेडिशनल इंडिया की indian kitchen होते हैं उसमें भी ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आइडिया। ये देखिए नीचे मैंने डब्बा निकाला, फिर भी ऊपर वाला बिल्कुल इंटैक्ट है। और अगला आप ये इस तरह का अगर चाहें तो जैसे आपके kitchen का स्लैब है उसके ऊपर इस टाइप का वायर की रैक लगवा सकते हैं। उसमें आप आराम से जो डेली यूज़ की स्पाइसेस या जो भी चीज़ आपको लगे ज़रूरत की वो आप इसे हैंग करके रख सकते हैं इस तरीके से। और ये मार्केट में कई लेयर्स में आती है, जैसे कई शेल्फ़ होती हैं, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से तीन वाला चार वाला ले सकते हैं। लकड़ी का भी आता है, पर मैं स्टील का ज़्यादा प्रेफर करती हूँ क्योंकि उसको साफ़ करना आसान होता है। लकड़ी वाले को अगर हमने डेली वाइप नहीं किया साफ़ कपड़े से, थोड़ा गीले कपड़े से, तो कुछ दिनों में उसको साफ़ करना मुश्किल हो जाता है kitchen वाले, खास करके kitchen के अंदर हो तो। और स्टील को तो आप अच्छी तरह से रगड़ के साफ़ कर सकते हैं। और अगला है, अगर जैसे आपके फ्रिज वगैरह के साइड में थोड़ा सा स्पेस हो तो आप इस टाइप का ये ड्रॉअर सिस्टम या जो भी रैक है ये आप यूज़ कर सकते हैं। और ये lazy susan है, ये जैसे कि आप पीछे कई डब्बे रखते हैं उनको निकालने में दिक्कत होती है तो ये घूमता है, जिसकी वजह से आपको स्पाइसेस वगैरह जो पीछे हैं तो उनको आप आसानी से आगे की तरफ करके निकाल सकते हैं। अगर आप ये ख़रीद सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप सोल्यूशन इसका ये है कि आप इस तरह की एक प्लेट ले लीजिए जिसका किनारा थोड़ा सा ऊपर की तरफ, और इसको कहीं भी रख दीजिए, स्लैब पे रख दीजिए, ऊपर रख दीजिए, कैबिनेट में रख दीजिए, आराम से घूमेगा ये। ये सस्ता सुंदर जुगाड़ हो गया और इसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना पड़ा। जब आपको ये प्लेट चाहिए तो मसाले के डब्बे निकाल के आप प्लेट यूज़ कर लीजिए, नहीं तो एक प्लेट अगर अगर आप इसमें लगा भी देंगे तो कोई वो नहीं चला जाएगा। kitchen में काफ़ी प्लेट होते ही हैं।
Thanks for watching और आई थिंक आपको इसमें से कोई ना कोई आइडिया तो पसंद आया ही होगा। एंड अगर आपको पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, bye.